Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे PSA टेस्ट के बारे में। PSA की फुल फॉर्म होती है Prostate Specific Antigen. अगर हम बात करें कि PSA test क्या होता है, तो PSA test जो होता है एक खून की जांच होती है जिसका उपयोग Prostate Cancer की को पता लगाने के लिए किया जाता है। Prostate Cancer मुख्यतः पुरुषों में पाया जाता है और इसकी जो पोजीशनिंग होती है प्रोस्टेट की, ये जो होता है पेनिस के जस्ट ऊपर होता है और यूरिनरी ब्लेडर जहाँ पे पेशाब इकट्ठा होता है उसके जस्ट नीचे होता है। ये क्या करता है, पेशाब को अचानक निकलने से रोकता है तथा उसको रेगुलेट करता है। इसका जो आकार होता है प्रोस्टेट ग्लैंड का, वो एक अखरोट की तरह होता है और इसी की वजह से क्या होता है कि जो पेशाब जो होता है अपने आप नहीं निकलता है तथा जो होता है यूरिनरी ब्लैडर के अंदर में रहता है। काफ़ी बार क्या होता है, इसमें सूजन हो जाती है जिसकी वजह से क्या होता है, पेशाब जो होता है रुक रुक कर निकलता है या पेशाब करने में दर्द वगैरह भी हो सकता है। ये मुख्यतः सभी में ऐसा हो सकता है किसी भी एज में, बट उम्र बढ़ने के साथ साथ में कुछ लोगों में ये कैंसर भी डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पेशाब में खून आना, पेशाब को ना आना या पेशाब करने में दर्द आना, ऐसी जैसी समस्याएं हो सकती है। तो अगर हम बात करें कि PSA टेस्ट किसे करवाना चाहिए, तो ऐसे पुरुष जिनकी उम्र 50 से साल से अधिक है उनको करवाना चाहिए। साथ में जिनको यदि पेशाब के दौरान दर्द होता है, पेशाब में खून आता है, पेशाब करने में कोई कठिनाई होती है, पैरों में दर्द रहता है या पेट में दर्द रहता है, तो ऐसे लोगों को PSA टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए और साल में एक बार ज़रूर करवाना चाहिए उनको। अगर बात करें PSA टेस्ट की क्या रिपोर्ट कैसे होती है, कैसे पढ़ेंगे, उसकी वैल्यूज़ क्या होती है, तो इसकी जो वैल्यू होती है एज पर डिपेंड करती है। मतलब 40 से 50 साल में जो इसकी वैल्यू होती है 0 से 2 नैनोग्राम पर एमएल होती है और उसी तरीके से बढ़ती जाती है उम्र के साथ में। बट इसकी जो एवरेज होती है 0 से 4 नैनोग्राम पर एमएल होती है, जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है। यदि इसकी वैल्यू 4 से अधिक होती है और 10 नैनोग्राम के बीच में होती है, मतलब 4 से 10 नैनोग्राम के बीच में रहती है, तो ये Prostate Cancer की संभावना का इंडिकेशन हो सकता है। सो उसके लिए आपके डॉक्टर अन्य टेस्ट भी करवाएंगे, जैसे कि फिजिकल एग्जामिनेशन सर्जन जो करेंगे, उसमें क्या होता है डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन, जिसमें आपकी गुदा के जरिए डॉक्टर एग्जामिन करेंगे कि प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ा है कि नहीं है। उसको अन्य कंफर्म करने के लिए doctor MRI, CT scan, blood test जैसे कि PSA free, PSA free and total का रेशियो, उसके अलावा टुकड़े की जांच भी हो सकती है, जैसे कि एफएनएसी, बायोप्सी या आईसी मार्कर्स वगैरह भी हो सकते हैं, जो Prostate Cancer को कंफर्म करता है। अगर बात करें कि PSA टेस्ट की वैल्यू अधिक होगी तो क्या होगा, इसका जो पहला इंडिकेशन होता है, अगर यदि इसकी वैल्यू ज़्यादा है तो Prostate Cancer का इंडिकेशन होता है। अन्य कंडीशंस में भी इसकी वैल्यू बढ़ सकती है, जैसे कि यदि कोई प्रोस्टेट में कोई इन्फेक्शन है, सूजन है, या फिर कोई पेशाब का जो ट्रैक्ट होता है यूरिनरी ट्रैक्ट, उसमें कोई इन्फेक्शन है, या फिर एजुकेशन वगैरह के केसेस में भी इसका जो लेवल हो वो बढ़ सकता है।
कौन सा ऐसा खाना है जिसकी जो PSA level को कम कर सकता है? तो यदि आपका PSA level बढ़ा हुआ तो आपको पका हुआ टमाटर ज़्यादा कंजप्शन करना चाहिए। साथ में प्रोटीन रिच डाइट जैसे कि मछली, चिकन, एग्स या फिर विटामिन डी वगैरह ज़्यादा मात्रा में लेना चाहिए। उसके अलावा आप ग्रीन टी, जामुन या जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं वो भी आप ले सकते हैं, ये भी प्रोस्टेट के लेवल को कम कर देते हैं। अगर हम बात करें क्या नहीं खाना चाहिए तो उसके लिए आपको रेड मीट, मांस वगैरह, साथ में डेयरी प्रोडक्ट, शराब, स्मोकिंग, साथ में जो सैचुरेटेड फैट्स होते हैं जैसे कि तली हुई चीज़ें, उनको आपको कम से कम मात्रा में लेना चाहिए। अगर बात करें कि PSA टेस्ट करवाने से पहले आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, सो PSA टेस्ट करवाने से पहले आपको ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए और आपको 48 घंटे पहले से इंटरकोर्स भी नहीं करना चाहिए। तो आपको ज़्यादा एक्सरसाइज और इंटरकोर्स से पहले बचना चाहिए। अगर इस टेस्ट की प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस होता है साढ़े छः सौ से साढ़े आठ सौ रुपये के बीच में हो सकता है। ये लैब टू लैब डिपेंड करता है और ये बहुत ही एक कॉमन टेस्ट होता है। इस टेस्ट के लिए नॉर्मल ब्लड या खून की ज़रूरत होती है जो आपकी वेन से लिया जाता है। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप मेरा जो Prostate Cancer का जो वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.